हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर उपचुनाव में हार के बाद एक नई छवि के साथ जनता के बीच चर्चित होते नजर आ रहे हैं और जनता यहां पर उनकी तुलना पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के साथ करने लगी है। इसका कारण हिमाचल प्रदेश में धड़ाधड़ कमेटियों का गठन और अलग-अलग विभागों की मांगों को पूरा करने के लिए स्वर्ण आयोग के गठन की घोषणा, 20 मिल वर्कर्स की कॉन्ट्रैक्ट में लेकर आना जैसे बहुत सारे मामले हिमाचल प्रदेश में चर्चित हैं। और जनता ये कहने लगी है कि अगर इतनी आसानी से ये सब कुछ हो सकता है तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने चार सालों में इन सब कामों को क्यों नहीं किया और किस लिए चुनाव में अपनी हार का इंतजार करते रहे। मतलब प्रदेश की जनता को चार साल तक का इंतजार करवाने के बाद चुनावी साल में ही सरकार सभी तरह की घोषणा करती नजर आ रही है। यहाँ पर यह भी कहा जा सकता है कि उपचुनाव में हार क्या हुई, हिमाचल प्रदेश में जयराम सरकार के समीकरण ही बदल गए और अब हालातों को सुधारने के लिए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर एक बार फिर से एक्टिव मोड में दिखाई दे रहे हैं। और कहीं ना कहीं बीजेपी के मिशन रिपीट का सपना जो हिमाचल प्रदेश में हमेशा से ही रहा है, लेकिन बीजेपी कभी सफल नहीं हो पाई, उस सपने को आगे लेकर जाने का प्रयास कर रहे हैं। यही वजह है कि इन दिनों हिमाचल प्रदेश में प्रदेश के आर्थिक हालात की परवाह किए बिना लगातार हर तरह से राहत हर वर्ग को दी जा रही है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर चुनाव क्या हारे, जैसे प्रदेश की जनता की लॉटरी ही खुल गई। कहीं ना कहीं इस बात को लेकर चर्चा होने लगी है कि अगर ये अब हो रहा है तो आखिर पहले क्यों नहीं किया गया। चुनाव में हार के बाद सबसे पहले जिस तरह से मंडी में नोटा का इस्तेमाल हुआ, उसके बाद हिमाचल प्रदेश सरकार ने स्वर्ण आयोग के संघर्ष के बाद तीन माह के भीतर आयोग के गठन का आश्वासन स्वर्णों को प्रदेश में दे दिया। इसका प्रभाव अब किस तरीके से निकलकर सामने आएगा और दूसरी जातियों के लोग इसके गठन को किस तरह से लेंगे, ये भी एक बड़ा सवाल सामने है, जो कि चुनाव के समय ही स्पष्ट होगा कि जयराम के समर्थन में ये निर्णय हुआ है या फिर उनके विरोध में हुआ है। और उसके बाद जो दूसरा सबसे बड़ा फैसला हिमाचल सरकार ने पुलिस पर बैन और पुलिस के कॉन्ट्रैक्ट को लेकर लिया है, हिमाचल प्रदेश सरकार ने इसके लिए भी अब एक कमेटी का गठन कर दिया है। अब ये कमेटी पुलिस की जो भर्ती प्रक्रिया है, जिसमें आठ साल का कॉन्ट्रैक्ट पुलिस का रहता है, उसका अध्ययन भी करेगी। जहां तक आउटसोर्स की बात है तो सरकार इनके लिए शायद ही कोई पॉलिसी अपने स्तर पर बना सकती है, क्योंकि ये आउटसोर्स किए जाते हैं। लेकिन हिमाचल प्रदेश सरकार ने कमेटी तो ही बनानी थी, इसलिए आउटसोर्स कर्मियों के लिए भी एक कमेटी का गठन किया गया। और सरकार किस तरह से इनकी नौकरी की रक्षा कर पाएगी और किस तरह से इनकी तनख्वाह को बढ़ा सकती है, इन सारे सवालों को लेकर कमेटी की एक विस्तृत रिपोर्ट सरकार को पेश करना होगा।
हिमाचल प्रदेश के कर्मचारियों को तीन साल के कॉन्ट्रैक्ट पर जाना पड़ता है और अब इस कॉन्ट्रैक्ट को भी सरकार ने तीन साल से घटाकर दो साल का कर दिया है। इन्वेस्टर मीट की याद एक बार फिर सरकार को आई है और ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी मतलब हजारों करोड़ की इन्वेस्टमेंट हिमाचल प्रदेश में अब होने जा रही है, ऐसा हिमाचल प्रदेश की सरकार का कहना है। हालांकि जब सरकार बनी थी उस समय भी इन्वेस्टर मीट हिमाचल प्रदेश में हुआ था और उसके बाद इस सरकार को प्रदेश में बने हुए अब चार साल पूरे हो रहे हैं। तो इतने लंबे कार्यकाल में अगर वो कुछ नहीं कर पाए तो अब तक जाने का समय आ गया। ऐसी स्थिति में इन्वेस्टर मीट के माध्यम से कैसे उद्यमियों को अपनी तरफ खींच पाएंगे, ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन शिकार करने एक बार फिर से इसको लेकर इसके बाद अगला बड़ा कदम जो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने उठाया है वे पीस मिल वर्कर्स को लेकर उठाए हैं, जिसमें आठ सौ से करीब बीस मिल वर्कर हिमाचल प्रदेश में अगले साल के अंत तक कॉन्ट्रैक्ट में आ जाएंगे। ये एक बड़ा कदम मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का रहा है। इसके साथ ही एच आर टी सी की जो वित्तीय स्थिति है, जिसमें तनख्वाह को लेकर पेंशन तक समय पर नहीं मिलती है, उस स्थिति को भी मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने खुद आगे आकर सुधार किया है। प्रदेश के कर्मचारियों का जो पे स्केल है वे बढ़ा हुआ नहीं मिल रहा था, उस पे स्केल को भी लेकर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने स्थिति को स्पष्ट किया और कर्मचारियों के लिए एक बड़ी राहत उन्होंने इस पे स्केल के माध्यम से देने का प्रयास किया है। हाल ही में सबसे बड़ा निर्णय जो आम आदमी को सबसे ज्यादा प्रभावित कर सकता है वो है रोड टैक्स, जिसको लेकर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बड़ा फैसला लेते हुए इक्यानवे करोड़ रुपए हिमाचल प्रदेश के उन प्राइवेट बसों, टैक्सियों और स्कूल की बसों को माफ कर दिया है जो कोविड नाइन्टीन में खड़ी थी और उनका ये सारा पैसा सरकार के ऊपर लंबित चल रहा था। तो एक बड़ी राहत मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने इन निर्णयों के माध्यम से हिमाचल प्रदेश की जनता को दी है। लेकिन मुख्यमंत्री के इन सभी फैसलों को लेकर एक बात तो स्पष्ट होगी कि जनता के दबाव के आगे सरकारें हमेशा झुकती हैं और कहीं ना कहीं स्वर्ण आयोग और ट्रांसपोर्टर्स को लेकर जो निर्णय सरकार का सामने आया है उससे इस चीज़ को उस कहीं ना कहीं ये भी साबित हो चुका है कि इसके साथ ही हिमाचल प्रदेश के लोगों को जो बड़ी राहत मुख्यमंत्री ने इन सब के माध्यम से दी है और इसके चलते अब प्रदेश की जनता पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के फैसलों और कामों के साथ तुलना करने लगी है कि उनसे प्रभावित होकर या जिस तरह से वे जनता के बीच में जाकर इन दिनों काम कर रहे हैं, उसी तरह हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भी अपनी कार्यशैली को बदल दिया है।